जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। विक्रम वेधा का ट्रेलर निकलकर सामने आ चुका है और ट्रेलर में जो चीज़ें समझ में आ रही हैं देखकर वो काफ़ी ज़्यादा ना समझने वाली भी हैं, क्योंकि चीज़ें जिस तरीके से निकल के आनी चाहिए थी वैसी आई नहीं। प्लेन सिंपल भाषा में अगर हम बात करें तो इस ट्रेलर में जो चीज़ें आप एक्सपेक्ट कर रहे थे कहीं ना कहीं ये ट्रेलर आपके एक्सपेक्टेशंस पे खरा नहीं उतरने वाला है। क्यों? इसका सीधा सा कारण है विक्रम वेधा रीमेक है। रीमेक किसकी है? आर माधवन और विजय सेतुपति की मूवी की। अब यहाँ पर अगर कोई महानुभाव आकर मुझे ये कहते हैं कि नहीं किसी भी मूवी का कंपैरिजन नहीं करना चाहिए, तो देखिए जब भी कोई मूवी रीमेक बनेगी उसका कंपैरिजन ज़रूर होगा, क्योंकि उस रीमेक को बनाया ही इसलिए गया है क्योंकि पिछली वाली मूवी काफ़ी अच्छी चली थी, तो इन्होंने सोचा कि हम उसी की सफलता को एक बार फिर से कैश इन करेंगे और लोगों के सामने नई पिक्चर बना के परोसेंगे। लेकिन नया जैसा कुछ होता नहीं है। हमने कठपुतली में भी देखा कि रत्सासन की वो रीमेक थी और फ्रेम बाय फ्रेम उस मूवी को कॉपी किया गया था, और ऐसा ही कुछ विक्रम वेधा के ट्रेलर को देखकर भी समझ पड़ रहा है। मतलब विक्रम वेधा के ट्रेलर में मुझे बैकग्राउंड म्यूजिक बहुत अच्छा लगा क्योंकि वो पुरानी वाली विक्रम वेधा से ही उठाया हुआ है। इसके अलावा ऋतिक रोशन के एक्सेंट को लेकर काफ़ी सारी चीज़ें कही जा रही थी कि भाई सुपर थर्टी से उठाया हुआ है, ऐसा लग रहा है सुपर थर्टी टू पॉइंट आया है। लेकिन ट्रेलर जब आप ध्यान से देखेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि कहीं कहीं पर तो एक्सेंट है और कहीं पर एक्सेंट नहीं है। मतलब बनावटी जब कोई चीज़ होती है तब वो ऐसे ही दिखलाई पड़ती है। इसके साथ ही अगर हम सैफ अली खान और ऋतिक रोशन दोनों को कलेक्टिवली बात करें तो दोनों के ही मिला जुला के भी डायलॉग ऐसे नहीं है जिसको सुनकर आपके दिमाग में बैठ जाएगा कि नहीं यार ये डायलॉग वाकई में बहुत शानदार था। ऑल इन ऑल अगर हम बात करें तो विक्रम वेधा में पूरे ट्रेलर में एक जस्ट इंटरोगेशन रूम के बजाय बैठा वाला जो सीन है उसको हटा दें तो ऐसा कुछ नहीं है कि आपको देखकर लगेगा कि नहीं यार क्या ट्रेलर है, वो बात नहीं है। और रीमेक को अगर आज की डेट में आपको हिट कराना है तो आपको वो वाव फैक्टर को इंक्लूड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जिससे कि दर्शकों के अंदर एक क्यूरियोसिटी जाग सके कि चलो हमें कुछ और देखने को मिलने वाला है। वरना यूट्यूब पर डली हुई है विक्रम वेधा, जिसको देखनी है वो जाकर देख सकता है। क्यों पाँच सौ छः सौ रुपये खर्च करके थिएटर जाएगा और वहाँ पर तीन घंटे बैठकर एक कॉपीड मूवी देख कर आएगा। जरा और विस्तार में जान लेते हैं इस मूवी के बारे में। ऋतिक रोशन की फिल्म विक्रम वेधा का दमदार ट्रेलर रिलीज हो चुका है। इस फिल्म में अभिनेता ऋतिक रोशन और सैफ अली खान लीड रोल में नजर आ रहे हैं। फैंस इस फिल्म का बेसब्री से इंतजार कर रहे थे और सबसे ज़्यादा इंतजार कर रहे थे इसके ट्रेलर का, और आखिरकार इसका ट्रेलर रिलीज हो गया। ट्रेलर में ऋतिक रोशन ऐसे किरदार में दिखाई दे रहे हैं जो कि आपको थोड़ा सा हटके लगेगा। वहीं सैफ अली खान सेक्रेड गेम्स के पुलिस वाले की तरह ही दिखाई दे रहे हैं, बस बिना पगड़ी के। इस फिल्म को पुष्कर और गायत्री ने मिलकर डायरेक्ट किया है। एक्शन से भरपूर ये ट्रेलर दर्शकों को मिक्स्ड फीलिंग्स देने वाला है। मतलब आपको ऐसा लगेगा कि कुछ कुछ होते होते रह गया। ट्रेलर में साफ तौर पर देखा जा सकता है कि ऋतिक रोशन एक गैंगस्टर के किरदार में है और सैफ अली खान पुलिस वाले के रोल में है। दोनों के बीच कड़ा मुकाबला देखने को मिलता है। ट्रेलर में सैफ अली खान को ऋतिक रोशन की अबुझ पहेलियां सुलझाते हुए देखा जा सकता है। इसे देखने से साफ पता चलता है कि फिल्म की कहानी अच्छाई बुराई सच और झूठ पर आधारित है। विक्रम वेधा के ट्रेलर में ठीक बात यह है कि इसमें ऋतिक रोशन का देसी अंदाज में डायलॉग बोलना दर्शकों को पसंद आ सकता है, अगर उस एक्सेंट को सही तरीके से उन्हें डिलीवर किया हुआ। यूपी की भाषा में ऋतिक ने खुद को बेहद ही मतलब सहज तरीके से दिखाने की कोशिश करी। वहीं सैफ अली खान ऋतिक के जाल में फंसकर कंफ्यूज होते नजर आते हैं। दो मिनट पचास सेकंड के इस ट्रेलर में दो अभिनेताओं के बीच जबरदस्त भिड़ंत भी देखने के लिए मिलने वाली।
एक्शन और थ्रिलर से भरपूर इस फिल्म की कहानी ट्विस्ट और टर्न से भरी हुई है। इस ट्रेलर के बीच में राधिका आप्टे और सैफ अली खान का रोमांस की भी झलक दिखाई देती है। सैफ अली खान और ऋतिक स्टार ये फिल्म सिनेमाघरों में तीस सितंबर को रिलीज होने वाली है। और सबसे बड़ी बात यह है कि पी एस वन, जो कि ऐश्वर्या और मणिरत्नम की मूवी है, उससे इस मूवी की टक्कर होने वाली है। मैंने जैसा कि आपको पहले बताया कि अगर हम इस ट्रेलर का बैकग्राउंड म्यूजिक की बात करें तो वो पुरानी वाली मूवी से उठाया गया है, तो इसीलिए वो तो काफ़ी अच्छा दिखाई पड़ रहा है, लेकिन उसके अलावा हम किसी भी चीज़ की बात करें तो मुझे बहुत ज़्यादा अपीलिंग नहीं लग रहा है। टीज़र देखकर भी एक मन में यही बात आई थी कि शायद ट्रेलर अच्छा होगा। ट्रेलर देखकर मन में ये बात आई है कि मूवी अच्छी होगी, और इसका कारण सबसे बड़ा यही कहीं ना कहीं इस मूवी के साथ एक्सपेक्टेशंस जुड़ी हुई हैं, क्योंकि विक्रम वेधा जो साउथ वाली देखी है, मतलब उसमें उसमें विजय सेतुपति ने जो इम्पैक्ट डाला था ना, उस इम्पैक्ट को आज की डेट में मैं ये कह सकता हूँ कि वो अनमैचेबल है। जब ऋतिक रोशन जैसा किरदार निभाने वाला कलाकार भी विजय सेतुपति के चाम को वहाँ पर टच नहीं कर पा रहा है तो आप खुद ही सोच सकते हैं। मतलब विजय सेतुपति के किरदार के साथ जो एक टेंशन, जो एक सस्पेंस चलता था, ऋतिक रोशन के किरदार के साथ वो बिल्कुल भी नहीं है, बल्कि ऋतिक रोशन यहाँ पर एक गली नुक्कड़ के गुंडे जैसे दिखाई दे रहे हैं, जिनके हाथ में किसी ने तमंचे के नाम पे बंदूक फंसा दी। अब ऐसे में सैफ अली खान कंफ्यूज होते हैं या खुद कंफ्यूज जानबूझकर हो रहे हैं, ये तो मूवी रिलीज होने के बाद ही पता चलेगा, क्योंकि यहाँ पर जिस तरह की एक्सपेक्टेशंस are Madhavan की विक्रम वेधा ने सेट करी हैं, ये मूवी उसके पास जाती हुई भी दिखाई नहीं दे रही। आपको इसका ट्रेलर कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।